हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कराने वाले हूँ सिंथेसिस ग्रामर के अंतर्गत। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आता है। कंपाउंड हो गया, कॉम्प्लेक्स हो गया, ठीक है, तो ये इसी का पार्ट है, आपको इसमें पूरा क्लियर हो जाएगा। और ये क्लास 11 12 दोनों के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको सिंटैक्स करवा दिए हैं, ट्रांसपोजिशन भी करवा दिए, प्लेस बनी हुई है, उस पर जाके आप कर लीजिएगा, ठीक है। आज हम इसमें ये सिंथेसिस कवर करेंगे। तो होता क्या है सिंथेसिस, किसे कहते हैं? मतलब होता है जोड़ना। इसका मतलब क्या होता है? जोड़ना। सिंथेसिस का मतलब दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस को जब हम जोड़ते हैं तो एक नया टेंस बन जाता है, उसी को बोला जाता है सिंथेसिस। तो ये एग्जाम में कुछ नहीं आएगा, कहाँ से क्वेश्चन आएंगे वो देख लेते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू आपको पूरा समझ में आ जाएगा, बस आराम से आपको समझते जाना है और कॉपी पे नोट्स बनाते जाना, ठीक है। उसके बाद आप फिर से देखेंगे तो आपको ईजिली आ जाएगा। हो सकता है फर्स्ट टाइम पे आपको थोड़ा टफ लगे, पर ईजी है, कुछ भी नहीं, आप एक दो बार देखेंगे हंड्रेड परसेंट आपको आ जाएगा। और प्रॉपर आपको नोट्स बनाते चलना है, ठीक है। तो जो न्यू टेंस बनेगा वो तीन तरीके से हो सकता है, या तो सिंपल या कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड, ठीक है। सबसे पहले आपको सिंपल समझा देती हूँ, वीडियो ज़्यादा लॉन्ग नहीं हुआ तो मैं आपको कॉम्प्लेक्स भी इसी में करवा दूंगी, कंपाउंड अलग से करवा दूंगी, ठीक है। ये कंजक्शन की तरह होता है, इसमें एंड बट यट जोड़ा जाता है, बहुत ही सिंपल है। तो टू टू मार्क्स में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं सिंपल सेंटेंस कैसे बनाते हैं। और सिंपल में भी तीन टाइप हैं। टाइप वन है प्रेजेंट पार्टिसिपल, सेकंड आता है पास्ट पार्टिसिपल और थर्ड आता है प्रेजेंट परफेक्ट पार्टिसिपल, ठीक है। बहुत ही सिंपल, आराम से सभी का आपको रूल बताती जाऊंगी, आप देखेंगे, बिल्कुल भी घबराना नहीं, आराम से सीखते जाना है, ठीक है। बहुत ही ईजी लगेगा अगर आप इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे किसी भी चीज़ को तो कुछ भी हार्ड नहीं होता है। पर आपका मन अगर और कहीं चल रहा है, ठीक है, या टीवी देख रहे हो और कुछ भी कर रहे हो, फिर आप पढ़ रहे हो तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो आराम से आप समझते जाइए, आपको आ जाएगा। प्रेजेंट पार्टिसिपल में क्या होता है, दो कार्य साथ साथ होते हैं, ठीक है। जब दो कार्य साथ साथ होंगे तो क्या करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। क्या लगाना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। अभी एग्जाम्पल के थ्रू सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। वॉज वेयर अगर आता है तो उसको आपको बीइंग में चेंज करना है। किसमें, बीइंग में, जैसे मैंने एक्टिव में करवाया था आपको वैसे ही, ओके। तो ये रूल है, जब दो कार्य साथ साथ हो कैसे, आपको टेंस के अकॉर्डिंग पता चल जाएगा और वॉज वेयर बीइंग में जाएगा, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखो इसका, ही वेंट आउट, वह बाहर गया, he was crying, वह रो रहा था, ठीक है। तो कैसे आपने इसको यहाँ पे बनाएंगे, ही वेंट आउट क्राइंग। हमने दो बार यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं लिया, एक बार हमने यहाँ पे ले ही लिया इसको, तो वह बाहर गया क्या, रोते हुए, एक बार में हमने इसको बना दिया, ठीक है। I N G इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है तो ये आ गया। इस टाइप से आपको मिले तो आपको ऐसे बनाना है। दो बार सब्जेक्ट आएगा और आपको एक ही बार लेना है। ही वेंट आउट क्राइंग, वह बाहर गया रोते हुए। जैसे कि इसमें लिखते हैं she went out she was smiling, वह बाहर गई, वह रो रही थी। तुम कैसे बनाएंगे, शी वेंट आउट स्माइलिंग।
वो हंसते हुए बाहर गई, ऐसे कर लेना है, ठीक है। और जो वॉच वर का जो बीइंग करेंगे ना, वो यहाँ पे नहीं करें, आप सोच रहे हो कि यहाँ पे कर दें, ऐसे नहीं करेंगे। अभी आपको बताऊंगी कहाँ पे करना है, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको मिलेगा तब करना है। एक टाइप तो ये हो गया, ठीक है। और यहाँ पे दोनों काम साथ साथ हो रहे हैं, वो बाहर गया, वो रो रहा था, ठीक है। तो ही वेंट आउट क्राइंग, दो बार यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं लिया जाएगा, ये ध्यान रखना। अब ये देखो, सी ओपन द बुक, उसने बुक ओपन की, सी बिगेन टू रीड, उसने पढ़ना स्टार्ट कर दिया। तो दोनों काम क्या हो रहे हैं, साथ साथ हो रहे हैं। बुक ओपन कर दी तो पढ़ना शुरू किया। तो इस तरीके से आपको हिंदी आनी चाहिए, ठीक है। टेंस आने चाहिए उसके लिए, तो टेंस भी मैंने आप करवा रखे तो देख लीजिएगा। तो उसने बुक ओपन की और पढ़ना स्टार्ट कर दिया, तो कैसे बनेगा, फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगानी है, ठीक है। तो कैसे, देखो ये सेकंड फॉर्म है, इसकी फर्स्ट फॉर्म क्या होगा, ओपन हो गया, तो इसमें आईएनजी लगा दें, ओपनिंग द बुक. बुक खोलते ही सी बिगेन टू रीड, उसने पढ़ना शुरू कर दिया। तो देखो यहाँ पे सब्जेक्ट एक बार यहाँ पे आ गया ना, एक ही बार आपको लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप बना लेंगे। यहाँ पे से आप इसको यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं लेंगे, बस आईएनजी लगाना है, उसके बाद आगे का लिख के फिर पूरा इस तरीके से बुक ओपन करती है उसने पढ़ना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। ये हो गया। अब थर्ड देखो, he took off his shoes, he entered the temple. उसने शूज उतारे और वह कहाँ पे उसने प्रवेश किया, मंदिर में किया, ठीक है। तो इसमें भी क्या साथ साथ कार्य हो रहा है कि शूज उसने उतारे और तुरंत उसमें मंदिर में प्रवेश किया। तो एक साथ कार्य हो रहे हैं तो हम क्या लाएंगे, आईएनजी लाएंगे। तो टुक की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है, टेक, है ना। तो टेकिंग आईएनजी लाएंगे तो ये हट जाएगा, तो टेकिंग ऑफ हिज शूज, उसके बाद पूरा ये सब्जेक्ट यहाँ पे आएगा, ही एंटर्ड द टेम्पल, ठीक है। समझ में आ गया होगा। फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है, फिर आपको ऐसे लिख देना है और सब्जेक्ट को आपको दो दो बार नहीं लिखना है, एक बार। क्लियर। अभी मैं आपको एग्जाम्पल भी दूंगी प्रैक्टिस के लिए, उससे आप देखना कि आपको करना आ रहा है या नहीं। I was hungry, I took my food. मैं भूखा था, मैंने खाना खाया, ठीक है। तो अब देखो स्टार्टिंग में आपको जब भी सब्जेक्ट के बाद इस तरह से यहाँ पे वॉच वेयर आएगा तो आपको बीइंग में लगाना है, ठीक है। बीइंग में चेंज कर देना है, बीइंग हंग्री, भूखे हुए तो ये मैंने खाना खाया, ठीक है। इस तरीके से आप लिख देंगे। सिंपल है वॉच वेयर वाला। स्टार्टिंग में अगर आपको मिले तो आपको क्या करना है, ये इसको बीइंग में चेंज कर देना है, ठीक है। सब्जेक्ट यहाँ पे आई क्या आई, तो ऐसे आपको इस तरीके से बना लेना है। सिंपल में फर्स्ट फॉर्म में I N G लगानी है, ओके। वॉच वेयर का बीइंग करना है, इस टाइप से आपको ईजिली हिंदी बना के कर लेना है। अब देखो ये I saw a girl, मैंने एक लड़की को देखा, she was carrying a basket.
जो कि टोकरी लेके जा रही थी। तो आप कैसे करेंगे? I saw a girl carrying a basket, मैंने एक लड़की को टोकरी ले जाते हुए देखा। हो गया ना सिंपल। अब यहाँ पे ये सब्जेक्ट हमने फिर से नहीं लिया, ठीक है, यहाँ पे I N G already लगी हुई है, तो इस तरीके से कर लेंगे। ये वही टाइप है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये वाला ही वेंट आउट क्राइंग, ठीक है, इसी टाइप से वो भी था सेम जो भी आपको मैंने बताया है। ये प्रैक्टिस के लिए इसको आप करके देख सकते देखना, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। ओके, ये हो गया प्रेजेंट का पढ़ लिया। अब पढ़ते हैं पास्ट पार्टिसिपल। इसमें कुछ नहीं, वर्ब की थर्ड फॉर्म और एडजेक्टिव का यूज होता है, ठीक है, विशेषता बताते हैं, जैसे कि बहुत सिंपल है, इसी टाइप से आपको मिलेगा अगर आएगा इस टाइप से क्वेश्चन तो। ही फाउंड his pen, उससे पेन मिल गया, इट वॉज लॉस्ट, जो कि खो गया था, ठीक है, तो हमने एक बार में इसको बना देंगे, he found a lost pen, उसे खोया हुआ पेन मिल गया। अब देखो लॉस्ट, ठीक है, क्या है, खोना, इसके बाद पेन, एक बार में बोलते हैं इट वॉज, यहाँ से हट गया। ये बहुत सिंपल होता है, इस टाइप से इजीली आप कर लेंगे। अब ये देखो, she searched his bag, it was lost, ठीक है, इसी टाइप से इसको आपका आंसर खुद से बना के देना है, मतलब इसी टाइप से आप बना के देखना, इजीली आपको आ जाएगा, नहीं आएगा तो आप मुझसे पूछ लेना, मैं आंसर दे दूँगी, ठीक है। वैसे सिंपल है, इसी टाइप से आपको मिलेगा पास्ट में, दो को मिला के बस एक में पूरा बोल देना टेंस। आप परफेक्ट में देखो क्या होता है, इसमें एक कार्य जब पूरी तरीके से फिनिश हो जाता है तब दूसरा वर्क स्टार्ट होता है, प्रारंभ में ये, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या था, दोनों कार्य साथ साथ चलते थे, तो उसमें तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लगाते थे, I N G. अब इसमें क्या है, कंडीशन क्या है कि जब एक कार्य पूरी तरीके से समाप्त हो जाए तब दूसरा स्टार्ट हो, ठीक है, तब इसमें क्या लगाते हैं, हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म ये लगाते हैं, ठीक है। अब इसके लिए भी आपको टेंस की हिंदी बनानी आनी चाहिए। अब ये देखो, she had completed her written work, उसने अपना पूरा रिटन वर्क कंप्लीट किया। शी वेंट टू मार्केट, फिर वह कहाँ गई, बाजार गई। तो एक काम पूरा फिनिश करने के बाद उसने दूसरा कार्य स्टार्ट किया है, ऐसा नहीं साथ साथ, पहले उसने वर्क फिनिश किया फिर वह बाजार गई है, ठीक है। तो एक काम पूरा फिनिश हो गया तब दूसरा स्टार्ट हुआ, तो हम किससे स्टार्ट करेंगे, हैविंग से। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको हैविंग लिखना है, फिर ये थर्ड फॉर्म ऑलरेडी पहले से ही है तो कंप्लीटेड हो गया, उसके बाद पूरा आ गया, यहाँ तक पूरा सेम कर देंगे। जैसे कि स्टार्टिंग में हम वॉच बर का बीइंग करते थे, स्टार्टिंग में आईएनजी लगा के करते थे ना, वैसे ही उसमें फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते थे, इसमें आपको हैविंग लगा के थर्ड फॉर्म लिखना है, सिंपल, ठीक है। एक इसी का टाइप और है, अगर पैसिव फॉर्म में हो, कैसे, पैसिव का मतलब एक्टिव पैसिव में क्या बाय लगाते हैं ना, अगर ये बाय लग के आए तब आप कैसे करेंगे, तब आपको हैविंग के बाद बीन लगा देना। क्या लगाना है, been, B double E N.
राम को पनिश दिया गया उसके टीचर के द्वारा, ठीक है। ही फेल सॉरी, उसने सॉरी फील किया, तो कैसे, वाई लग गया तो हैविंग बीन, ठीक है। उसके बाद पूरा सेम, बहुत सिंपल होते हैं। तो एक काम जब फिनिश हो तो आपको हैविंग ला के स्टार्ट करना है, और पैसिव वॉइस में आ जाए तो हैविंग के बाद बीन लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से आप कर लेंगे। अब इसकी प्रैक्टिस करनी है आपको, इसका आंसर भी देना है कमेंट सेक्शन में। He finished his work, he went home, उसने काम फिनिश किया हुआ घर गया। He washed his clothes then he took rest, rest, ठीक है। उसने कपड़े वॉश किए फिर उसने रेस्ट किया। तो इसमें क्या लगेगा, हैविंग लगेगा या फिर I N G लगेगा, ये आपको खुद से देख के करके देखना है प्रैक्टिस के, ठीक है। प्रैक्टिस करके देखना और आंसर देना इसका। तो 11 मिनट हो चुके हैं इसी में। कॉम्प्लेक्स करवाऊंगी तो बहुत लॉन्ग वीडियो हो जाएगा, फिर कोई देखेगा नहीं, तो मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगी, उसके बाद ये वाला करा दूंगी, ठीक है। ये अलग पार्ट में ले लेंगे, ये अलग में, इससे आपको कन्फ्यूजन भी नहीं होगा और आपको ईजिली समझ में भी आ जाएगा। फिर से रिकॉल कर लो। सबसे पहले simple sentences हमने पढ़े, ये तीन टाइप से थे। क्या क्या था? प्रेजेंट पार्टिसिपल, जिसमें कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगाते हैं, कब? जब दोनों कार्य साथ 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 हों, ठीक है। और वॉज वर्ब को हम किसमें करते हैं? बीइंग में कर देते थे, ठीक है। पास्ट में क्या होता है? दोनों को एक बार में मिलाना होता है और उसमें एडजेक्टिव का यूज होता है वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ, जैसे कि उसमें लॉस्ट आया था, सर्च्ड आया था, ठीक है, खोजना, खोना, ये हो गया था। उसके बाद परफेक्ट में क्या करना है? प्रेजेंट परफेक्ट में एक काम जब पूरा फिनिश हो जाए, जब दूसरा स्टार्ट हो तो आपको हैविंग लगाना है। क्या लगाना है? हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म। इस तरीके से आपको कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में आपको करा दूंगी कॉम्प्लेक्स, उसके बाद compound. Thank you so much.